इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए यूपी सरकार में मंत्री Daya Shankar Singh मौजूद हैं। सर, आज सबसे पहला सवाल कि ज्ञानवापी मामले पर फैसला आना है, किस तरह से आप देख रहे हैं, क्या उम्मीद है कि क्या फैसला आ सकता है?
देखिए, भारतीय न्याय व्यवस्था पर हम सभी हिंदुस्तानियों को भरोसा है। जो भी फैसला आएगा और जनता के हित में आएगा और और जनता उसको स्वीकार करेगी।
किस तरह की तैयारी की गई है फैसले की बात की, चूंकि माहौल खराब ना हो, अगर मान लीजिए हिंदू पक्ष में फैसला आता है या फिर मुस्लिम के पक्ष में फैसला आता है, तो UTTAR PRADESH सरकार की तैयारी क्या है सुरक्षा को लेकर?
देखिए, अब न्यायालय पर सबको भरोसा है। आप देखिए, राम जन्मभूमि पर भी फैसले आए, न्यायालय ने दिया, इस देश की जनता ने उसको सहज स्वीकार किया। तो कोई भी, क्योंकि भारतीय न्याय व्यवस्था सबको समान अधिकार देता है, तो उस हिसाब से जो फैसले आते हैं तो उसको लोग स्वीकार करते हैं। तो ऐसा कोई इसके लिए कोई व्यवस्था करने की जरूरत नहीं है। जो न्यायालय फैसला करेगा उसको सभी स्वीकार करेंगे।
इससे हटकर एक सवाल आपके मंत्रालय से जुड़ा हुआ, अभी हाल में ही परिवहन मंत्रियों की बैठक हुई थी, आगे UTTAR PRADESH परिवहन विभाग किस तरह से काम करेगा, रोड सेफ्टी को लेकर लगातार आप काम कर रहे हैं, तो इसको लेकर क्या चर्चा की गई परिवहन मंत्रियों की बैठक में?
देखिए, रोड सेफ्टी एक बहुत बड़ा मुद्दा है और हम लोग के लाख कोशिशों के बाद भी हम लोग रोड एक्सीडेंट में कमी नहीं ला पा रहे हैं। इसको लेकर के जो अपने बेंगलोर में, में मंथन हुआ, जिसमें माननीय मोदी जी का जो विजन है, गति शक्ति, उस पर जोर दिया गया और रोड एक्सीडेंट को 50% तक रोकने के लिए उसकी रणनीति बनी और, और विभागों के पीओडी और स्वास्थ्य विभाग और अपने अर्बन डेवलपमेंट, ये सभी विभागों से भी सहयोग लेकर के रोड, रोड एक्सीडेंट को रोकने के लिए मैंने प्रभावी कदम उठाने के लिए एक निर्णय हुआ है और मुझे पूर्ण विश्वास है कि यदि हम लोग उसको लागू करेंगे तो 50% रोड, रोड एक्सीडेंट को रोकेंगे।
सर, इससे अलग एक सवाल है कि कई किताबें UTTAR PRADESH में ऐसी हैं जिसमें उत्कल और बंग शब्द जो है राष्ट्रगान का, वो हटा दिया गया है, जिसको लेकर विवाद छिड़ गया है। अखिलेश यादव कह रहे हैं चूंकि पश्चिम बंगाल भारतीय जनता पार्टी हार गई, इसी वजह से उत्कल और बंग शब्द को किताब से हटा दिया गया है।
मुझे इसकी जानकारी नहीं है, अब इस पर मैं कुछ नहीं कह सकता।
सर, एक सवाल और है कि लगातार विपक्षी पार्टियों की 2024 को लेकर बैठकें हो रही हैं। नीतीश कुमार दिल्ली पहुंचे, अखिलेश यादव से मिले, मुलायम सिंह यादव से मिले। दूसरी तरफ ओम प्रकाश राजभर लगातार भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बयान की तरफ बयान दे रहे, कह रहे कि सबसे प्रबल दावेदार पीएम मोदी ही हैं। किस तरह से देख रहे हैं, क्या आने वाले दिनों में ओम प्रकाश राजभर भारतीय जनता पार्टी में आने वाले इसी तरह इसी वजह से ऐसे बयान दे रहे हैं?
देखिए, वो हम लोग के साथ रह चुके हैं पहले भी और वैचारिक रूप से हम लोग के नज़दीक हैं और जहाँ तक विपक्ष का लोकसभा की तैयारियों का है, अभी तो मोदी जी के लोगों ने उनकी आंधी देखी है और 2024 में मोदी जी की जो है सुनामी आने वाली है। और UTTAR PRADESH के बारे में तो मैं कह सकता हूँ कि पिछला सभी रिकॉर्ड टूट जाएगा। 80 की 80 सीटें जो है मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी UTTAR PRADESH में जीतेगी।
आखिरी सवाल है कि आपको लगता है कि विपक्ष एकजुट हो पाएगा? चूंकि अखिलेश यादव लगातार मायावती को लेकर सवाल उठाते हैं, दूसरी तरफ ओम प्रकाश राजभर बीजेपी को लेकर बयान देते हैं, प्रधानमंत्री को सबसे प्रबल दावेदार बताते हैं, तो ऐसे में विपक्ष की एकजुटता आपको लग पा रहा है कि 2024 से पहले देखने को मिल जाएगी?
देखिए, UTTAR PRADESH में भी एकजुट हुए थे, पूर्व और पश्चिम भी एक हुआ था। कभी सपा और बसपा को कभी सोचा नहीं जा सकता था कि एक हो जाएंगे, लेकिन 2019 में एक होकर के लड़े, फिर भी मोदी जी की आंधी के सामने टिक नहीं पाए। तो इस बार तो मोदी जी की सुनामी आएगी तो आप देखें 80 की 80 सीटें भाजपा जीतेगी।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुनामी चलेगी और पूरी 80 लोकसभा सीटों में 80 भारतीय जनता पार्टी ही जीत दर्ज करेगी। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।